जय हिंद बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूं सारे बच्चे स्वस्थ है, मस्त और तंदुरुस्त है। तो नए दिन के साथ नए चैप्टर की शुरुआत लेकर एक बार फिर से हाजिर हूं मैं आप लोगों के बीच में, और आज करवाने वाला हूं आप सभी को ONE SHOT. बिल्कुल हाँ भाई, सही सुना आप लोगों ने। जैसा कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में आप लोगों को बताया था, लास्ट सेशन जो था हमारा, कि भैया आप लोगों के लिए लेकर आ रहे हैं हम अग्नि सीरीज। तो भैया ये अग्नि सीरीज का मैथ्स का पहला लेक्चर है जिसमें मैं आप लोगों को अनुक्रम और श्रेणी जो चैप्टर है आपका, इसका करवाने वाला हूं ONE SHOT. तो फटाफट से आप लोग क्या करो, इस क्लास के लिंक को शेयर कर दो जहां भी शेयर करना है, क्योंकि शुरुआत करने वाले हैं हम बहुत ही प्यारे से और एक अच्छे से लेक्चर की। और मैं बता देता हूं इस चैप्टर से आपके पांच नंबर जो है वो पूरे पक्के हो जाएंगे। हाँ बिल्कुल सही सुना आपने, क्या कि पांच नंबर आपके पूरे पक्के हो जाएंगे भैया, क्योंकि आज का जो चैप्टर है हमारा ये बहुत ही यूनिक और बहुत ही अलग चैप्टर है, ठीक है। एग्जाम में फिक्स है, यहां से किस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाते हैं वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। तो फटाफट से एक बार जल्दी से आ जाओ, सेशन को लाइक कर दो जो भी आ चुके हैं। तो शुरुआत करते हैं हम यहाँ पर बहुत ही प्यारी सी और एक अच्छी सी। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूं अनुक्रम क्या होता है ना। अनुक्रम और श्रेणी का चैप्टर का नियम है, तो हम बात करेंगे अनुक्रम की। किसकी बात करेंगे? अनुक्रम, अनु का क्रम है ना। ये कोई लड़की का नाम नहीं है ना लड़के का नाम है, अनुक्रम ये मत सोचना है। इसको इंग्लिश में कहते हैं हम सीक्वेंस। क्या कहते हैं? सीक्वेंस कहते हैं। अनुक्रम को इंग्लिश में क्या कहा जाता है बेटा? सीक्वेंस कहा जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप लोगों ने बहुत सारे एक एग्जाम्पल से देखे होंगे, जैसे कि दो, पांच, आठ, ग्यारह, चौदह, फिर सत्रह, बीस, इस तरह से, ठीक है। ये आप लोगों को एक एग्जाम्पल नजर आ रहा है। मैं अलग अलग आप लोगों को एग्जाम्पल्स बताऊंगा ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए और किसी बच्चे को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना रहे, ठीक। फिर माइनस का तीन, फिर माइनस का छह, फिर माइनस के नौ, इस तरह से आप लोगों के लिए आगे मिलता जाएगा। माइनस के चौबीस, माइनस के अड़तालीस, है ना, माइनस के चौबीस, माइनस के अड़तालीस, और ये आगे बढ़ रहा है। सेम चीज और एग्जाम्पल्स लेते हैं हम, और एग्जाम्पल्स लेते हैं, और क्या ले सकते हैं एग्जाम्पल बताओ भाई, क्या ले सकते हैं? पांच सत्रह तिरपन एक सौ इकसठ, चलो ये कह रहे हो तो ये ले लेते हैं, पांच सत्रह तिरपन एक सौ इकसठ, ठीक है। ये आप लोगों को अलग अलग एग्जाम्पल्स नजर आ रहे हैं यहां पर, क्लियर? ओके, क्या किसी को कोई परेशानी, किसी को कोई डाउट है? हाँ या ना? नहीं है? चलो, तो अब अगर आप यहाँ इस पर ध्यान से देखोगे, है ना, यहां पर अगर आप लोग ध्यान से देखते हो तो क्या देखोगे कि आप लोगों को यहां पर बहुत सारे क्रम्स नजर आ रहे हैं। जैसे यहां पर इन दोनों में प्लस तीन हो रहा है, इन दोनों में प्लस तीन हो रहा है, इन दोनों में प्लस तीन हो रहा है, इन दोनों में प्लस तीन, प्लस तीन, प्लस तीन, ठीक है। इन सब में क्या हो रहा है? प्लस हो रहा है बेटा। कितना प्लस हो रहा है? तीन प्लस हो रहा है। अगर आप इधर देखोगे तो इधर क्या हो रहा है आपके पास में, यहां माइनस तीन है, फिर आपके पास माइनस तीन ऐड हो गया, फिर आपके पास माइनस तीन ऐड हो गया, ठीक है। और इस तरह से ये हमारे पास में आगे बढ़ता जा रहा है।
क्या ये सही है? माइनस तीन, माइनस छह, माइनस नौ। यहां पर देखो, अगर आप देखोगे तो यहां पर माइनस तीन ऐड हुआ, यहां माइनस तीन ऐड हुआ है ना, लेकिन आगे नहीं बन रहा है। तो हम क्या कहेंगे, यहां पर जो है तीन का दो से गुणा हो रहा है, फिर जो आंसर तीन का तीन से गुणा हो रहा है, फिर तीन का किससे गुणा हो रहा है भैया, चार से गुणा हो रहा है, नहीं छह से नहीं, आठ से गुणा हो रहा है, फिर आगे अलग चल रहा है। मतलब कि ये आपको एक क्रम मिलता जा रहा है। क्या मिलता जा रहा है? क्रम मिलता जा रहा है। क्लियर? इसी तरह से पांच, सत्रह, तिरपन, एक सौ इकसठ, तो ये सारे आपको क्या मिल रहे हैं, क्रम मिल रहे हैं। क्या मिल रहे हैं? ये आपको सारे क्रम मिल रहे हैं। तो इन क्रमों में आप एक बात देखोगे कि ये इसका जो है ये पहला पद है, इस क्रम का ये क्या है, पहला पद है। और पहले पद को हम किससे डिनोट करते हैं, ए वन से डिनोट करते हैं। ये इसका क्या है, दूसरा पद है। क्या है बेटा, दूसरा पद। और दूसरे पद को किससे डिनोट करोगे, ए टू से डिनोट करोगे। ये इसका तीसरा पद है। क्या है, तीसरा पद। और तीसरे पद को किससे डिनोट करोगे आप, ए थ्री से डिनोट करोगे। इसी तरह से ये आपका हो गया चौथा पद। क्या हो गया ये आपका चौथा पद। चौथे पद को किससे डिनोट करोगे आप, ए फोर से डिनोट करोगे, है ना। प्रथम पद को आप ए लिखो या ए टू लिखो, ए वन लिखो, एक ही बात है। ए लिखो या ए वन लिखो, एक ही बात है। तो आप यहां पर देख रहे हो कितने पद है यहां पर, चार पद है। अब ये डैश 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 आ रहा है, तो मतलब लास्ट अंतिम पद क्या है, ए एन। ये क्या है आपका, जो आपको क्रम दिया है उसका अंतिम पद है। क्या है आपके पास में, ये इसका अंतिम पद है। क्या किसी को कोई परेशानी, किसी को कोई डाउट, बताओ भाई फटाफट से। मान लो फॉर एग्जांपल आपको बोला जाता है कि आपके पास में ए छब्बीस दिया है, तो ए छब्बीस का क्या मतलब हो गया, ए छब्बीस का मतलब हो गया कि छब्बीसवां पद। कौन सा पद, छब्बीसवां पद, है ना। अगर आपको दे दिया जाए ए निन्यानवे, तो आप क्या कहोगे, ये निन्यानवेवां पद होगा। ए सौ दे दिया जाए तो सौवां पद, ठीक है। इस तरह से आपको ध्यान रखना है, मतलब जितने पद का नंबर है वो आपको ध्यान रखना है। क्लियर? क्या सभी को क्लियर है? किसी को कोई डाउट, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? ईमानदारी से जल्दी से बताओ फटाफट से। चलो अब देखो अनुक्रम में आपको समझ में आ गया। अनुक्रम में क्या करते हैं हम, अनुक्रम में भैया हम अरेंज कर रहे हैं, ठीक है। इसमें कोई मैथमेटिकल रूल नहीं लगता, पहली बात तो ये। इसमें क्या लगता है, लॉजिकली रूल लगता है। और हम क्या करते हैं, कॉमा का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, कॉमा का यूज करते हैं। यहां क्या नजर आ रहा है, इन दोनों के बीच में कॉमा नजर आ रहा है। किसका चिन्ह नजर आ रहा है, कॉमा का साइन नजर आ रहा है। अब इस कॉमा के साइन को हटाकर अगर मैं प्लस का साइन लगा देता हूं, फॉर एग्जाम्पल समझना मेरी बात, आपके पास में है दो, फिर पांच, फिर आठ, फिर ग्यारह और फिर चौदह, इस तरह से आपके पास में है, है ना। अब देखो यहां पर, यहां इनके बीच में क्या था, कॉमा का साइन था। इन कॉमा के साइन को हटाकर अगर मैं प्लस का साइन लगा देता हूं, किसका साइन लगा देता हूं, प्लस का साइन लगा देता हूं, तो ये जो बनेगा आपके पास में, ये बनेगा आपके पास में श्रेणी। क्या बनेगा, श्रेणी बनेगा। और इसको इंग्लिश में कहते हैं हम सीरीज। क्या कहते हैं बेटा, सीरीज। ये कोई आपकी वेब सीरीज नहीं है, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये आपकी कोई वेब सीरीज नहीं है, मैथ्स की सीरीज है ये, ठीक है।
क्लियर है? बताओ भाई जल्दी से, क्या किसी को कोई परेशानी, किसी को कोई डाउट? हाँ या ना? बोलो बोलो जल्दी से बोलो। फॉर फॉर एग्जाम्पल हम एक और लें, चलो आ जाओ, जिसे हमने लिया था, ये फर्स्ट हो गया हमारा, ठीक है। ये तो क्या हो गया आपके पास में, ये हो गया इसका श्रेणी, है ना, ये तो क्या हो गया श्रेणी। अगर ये इस क्रम में लिखा होता दो पांच आठ ग्यारह कॉमा चौदह और इस तरह से आगे चलता, तो ये हो जाता आपका अनुक्रम। क्या हो जाता? अनुक्रम हो जाता। फॉर एग्जाम्पल आ जाओ एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि आपको दिया गया था माइनस के तीन, माइनस के छह, माइनस के नौ, फिर माइनस के चौबीस, माइनस के अड़तालीस, ठीक है, और ये इस तरह से जा रहा था आगे। तो अगर इस कॉमा को हटाकर मैं प्लस का चिन्ह लगा देता हूं, कॉमा को हटाकर मैं प्लस का चिन्ह लगा देता हूं, समझ रहे हो ना मेरी बात, क्या कहना चाह रहा हूं मैं, कॉमा को हटाकर अगर मैं प्लस का चिन्ह लगा देता हूं, ठीक है, कॉमा को हटाकर मैं प्लस का चिन्ह लगा रहा हूं, ठीक है, तो यहां पर ये जो मिल रहा है आपको फाइनली, दो चिन्ह एक साथ तो नहीं आ सकते, तो चिन्हों को भी सॉल्व करेंगे। ये हो जाएगा माइनस का तीन, माइनस का छह, माइनस के नौ, माइनस के चौबीस, माइनस के अड़तालीस, तो ये फाइनली हमारे पास में बनती है श्रेणी। क्या बनती है? श्रेणी। क्या किसी को कोई दिक्कत परेशानी? बोलो बोलो जल्दी से बोलो फटाफट से, यहां तक सभी को क्लियर? अगर मजा आ रहा है तो सेशन को लाइक करते रहना, क्योंकि एक ही क्लास में पूरा चैप्टर कंप्लीट करवा दूंगा, इतना ध्यान रख लेना। ओके चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है इसमें आपके पास में समांतर श्रेणी। क्या आता है बेटा? समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी। अब आप लोगों को अच्छे से पता है समांतर श्रेणी, इसको इंग्लिश में कहते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। क्या कहते हैं इसमें हम? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है। अगर समांतर श्रेणी की बात की जाए तो क्लास टेंथ में आप लोग पढ़ चुके हो। इसका पहला पद क्या होता है? ए होता है। दूसरा पद क्या होता है इसमें? ए प्लस डी होता है। तीसरा पद क्या होता है? ए प्लस टू डी होता है, ठीक है, ए प्लस फोर डी। लेकिन हमने क्या कहा, हमने यहां पर यह कहा कि अगर श्रेणी और इसकी क्या कहते हैं हमारे पास में अनुक्रम, इन दोनों की बात की जाए तो दोनों में अंतर सिर्फ ये होता है, कोमा हटा देंगे और प्लस का चिन्ह लगा देंगे तो श्रेणी बन जाएगा, और प्लस के चिन्ह की जगह अगर कोमा का चिन्ह है तो वो क्या हो जाएगा आपका अनुक्रम हो जाएगा। तो इसका पहला पद क्या होता है? ए। दूसरा पद क्या होता है? ए प्लस डी। फिर तीसरा पद क्या होता है? ए प्लस टू डी। फिर अगला पद क्या होता है? ए प्लस थ्री डी। इस तरह से आप जाओगे लास्ट में तो A plus N minus one into D, यही मिलता है आपको अंतिम पद। बताओ भाई जल्दी से, यही मिलता है ना आपको अंतिम पद। अगर आप देखोगे तो ये आपका है पहला पद, पहले पद को आप ए लिखो या ए वन लिखो, एक ही बात है। ये आपका है दूसरा पद, ठीक, ये आपका है यहां पर तीसरा पद, और ये है आपका यहां पर चौथा पद, और ये वाला जो पद मिलेगा ये है आपके पास एनवा पद, ठीक है।
क्लियर? कौन सा पद मिलेगा? एनवा पद मिलेगा। हमेशा ध्यान रखना, जैसे आपको ए सेवन लिखना है, ए सेवन क्या होगा, तो ए सेवन कैसे लिखेंगे हम? ए सेवन लिखने के लिए ए सेवन का मतलब हो गया, देखो आप ध्यान से अगर देख रहे हो तो ए टू है, है ना, ए थ्री है, तो आपने क्या देखा कि यहाँ पर डी जो है जितना वह पद है उससे एक डी कम है, जितना पद है उससे एक डी कम है, तो सेम चीज आपको यहाँ पर भी करना है, जितना पद है उससे एक डी कम कर दो, तो ये मिलेगा आपको सातवां पद इसका ए प्लस सिक्स डी। ठीक, ए पच्चीस है तो इसको क्या लिखोगे? ए प्लस चौबीस डी। क्या लिखोगे? ए प्लस चौबीस डी। मान लो आपको ए निन्यानवे लिखना है पद, तो इसको क्या लिखोगे? ए प्लस अट्ठानवे डी। ठीक है, तो जितने पद दिए जाए उसमें एक डी कम कर देना, तो वो पद आपको मिल जाएगा। क्या इतना क्लियर है, हाँ या ना? बोलो भाई जल्दी से, सभी को क्लियर है? सेशन को लाइक करते रहना अगर सेशन में मजा आए तो, ये ध्यान रखना। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं हम इसके आगे। अगर इसके आगे चलोगे आप तो छोटी छोटी सी चीजें और सीखने को मिलेगी आपको। अगर एपी का एनवा पद आप लोगों से कहा जाए, एपी का एनवा पद आप लोगों को कहा जाए क्या होता है, तो फॉर्मूला होता है N equal A plus N minus one into D. यही फॉर्मूला होता है आप लोगों के पास में। ठीक है, यहां पर हम सारी चीजें बता देते हैं। एन मतलब एनवा पद, एन मतलब एनवा पद, ए मतलब प्रथम पद, ए मतलब प्रथम पद, ठीक है, डी मतलब सार्व अनुपात, क्या होता है? सार्वानुपात, ठीक, जिसको इंग्लिश में कहते हैं हम कॉमन डिफरेंस, और एन मतलब होता है पदों की संख्या, क्या होता है बेटा? पदों की संख्या। ये सारी चीजें आप लोग क्लास टेंथ में पढ़ चुके हो बहुत ही अच्छी तरह से, हाँ या ना? क्या क्लास टेंथ में आप लोगों ने ये सब कुछ पढ़ा है? बोलो मुझे फटाफट से बताओ। हाँ ये तो पढ़ा हुआ है, आप लोगों ने कहा कि सर ये तो पढ़ा हुआ है, बिल्कुल सही कहा कि बिल्कुल क्लास टेंथ में जो है आप लोग सब पढ़कर आए हो, है ना? ठीक है, चलो भैया, तो अब देखना यहां से खेल जो है पलटता है। अगर हम बात करते हैं एपी की, है ना, एपी क्लास टेंथ में पढ़ चुके हो इसलिए मैं थोड़ा सा इसको फास्ट बता रहा हूं। अगर आपको बोला जाए एपी के एन पदों का योग, एन पदों का योग, तो एपी के एन पदों के योग का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? एनवा पद। ठीक है, इसको हम पहले तो एनवे पद को ए एन से जो है यहां पर डिनोट करते हैं और एन पदों के योग को हम एस एन से जो है डिनोट करते हैं। फॉर्मूला क्या होता है इसका? N by two, two A plus N minus one into D, यही आपका इसका फॉर्मूला होता है। अब यहां पर एक बात और आती है, देखो एनवे पद का फॉर्मूला क्या होता है? एनवे पद का फॉर्मूला होता है a plus n minus one into d. तो क्लास टेंथ में आप लोगों ने यहां पर एक बात और पढ़ी है कि एन बाई टू ये एज इट इज, ये जो टू ए है, मे-, मेरी एक बात सुनना, टू ए इसको क्या लिख सकते हैं हम? ए प्लस ए लिख सकते हैं, हाँ या ना? ए, ए प्लस ए लिख सकते हैं ना? ए प्लस ए लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते बताओ? आप कहोगे लिख सकते हो। तो ये बताओ मुझे, इसे मैं लिख देता हूं a plus a plus n minus one into d, ठीक है। अब ये जो फॉर्मूला आपको नजर आ रहा है, क्या ये फॉर्मूला आपको जाना पहचाना नजर नहीं आ रहा है? आप कहोगे कि हाँ सर बिल्कुल जाना पहचाना नजर आ रहा है, ये दोनों एक जैसे तो है। तो इस पूरे को मैं क्या लिख सकता हूं? ए एन लिख सकता हूं। तो फाइनली एस एन बराबर क्या हो जाएगा? N by two a plus a n, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला कब लगता है और ये वाला फॉर्मूला कब लगता है? अब बच्चों को कंफ्यूजन रहता है ये, है ना, सर ये फॉर्मूला कब लगेगा ये बताओ और ये वाला कब लगेगा ये बताओ। कंफ्यूजन होता है या नहीं होता है? होता है ना। तो मैं आपको बता देता हूं, जब आपको, जब प्रथम पद और अंतिम पद हो, जब आपके पास प्रथम पद और अंतिम पद हो तो डायरेक्ट ये वाला फॉर्मूला चिपका देना। क्या कहा मैंने? जब आपके पास प्रथम पद और अंतिम पद हो, ठीक है, जब आपके पास प्रथम पद और अंतिम पद अगर डायरेक्ट हो तो ये वाला फॉर्मूला चिपका देना। और जब आपके पास अंतिम पद नहीं हो, है ना, प्रथम पद हो, या आप लोग यहां पर देखो डायरेक्ट प्रथम पद होए, तो ये वाला फॉर्मूला आपको चिपकाना है। क्लियर? इतनी बात सभी को समझ में आ गई? ईमानदारी से बताना भाई, क्या इतना सभी को क्लियर है? किसी के मन में कोई दिक्कत परेशानी, किसी को कोई डाउट? हाँ या ना? नहीं है। चलो अब हम अनुक्रम की बात कर रहे थे तो थोड़ा सा अनुक्रम को देख लेते हैं साथ में, है ना। जैसे हमारे पास में एक क्वेश्चन दिया है, ये अनुक्रम के प्रथम पांच पद लिखिए जिनका एनवा पद आपको यहां पर दिया है। प्रथम पांच पद लिखने, एनवा पद क्या दिया है? A n equal minus one n minus one five into n plus one, ये आपको दिया है एनवा पद। क्या दिया है बेटा? आपको दिया है इसमें एनवा पद। आपको क्या करना है? प्रथम पांच पद लिखने हैं। क्या करना है? प्रथम पांच पद लिखने हैं। अब प्रथम पांच पद लिखने के लिए, है ना, मुझे एक बात बताना, समझना मेरी बात को और फिर जवाब देना, जल्दबाजी मत करना, क्योंकि जल्दबाजी करोगे तो गलती कर दोगे, ये ध्यान रख लेना। प्रथम पांच पद का मतलब क्या हो गया? A one, A two, A three, A four और ए फाइव, है ना। इनको मैं थोड़ा इधर लिख देता हूं, ए फोर और ए फाइव। ये लो भाई, ये पांच पद हो गए। अब यहां पर ए एन, ए एन, तो यहां पर सबसे पहले क्या लिखोगे? एक बार एक रखोगे, एक बार दो रखोगे, एक बार तीन रखोगे, एक बार चार रखोगे और एक बार पांच रखोगे। ठीक है, क्लियर? इतनी बात सभी को समझ में आ गई। चलो भाई, तो यहां से ये हो जाएगा minus one, one minus one, और फाइव इंटू वन प्लस वन। तो देखो ध्यान से, पांच की पावर दो मिलेगा, क्योंकि ये माइनस एक की पावर क्या हो जाएगा, जीरो। माइनस एक की पावर हो गया ये तो जीरो, किसी की भी पावर जीरो होगी उसका मान होता है एक, और यहां से मिलेगा पांच की पावर दो, तो एक इंटू पांच की पावर दो मतलब पच्चीस, तो यहां फाइनली मिलता है पच्चीस। इधर minus one two minus one, ठीक, और इधर पांच की पावर टू प्लस वन, तो देखो दो में से एक गया तो एक, ठीक है, माइनस एक की पावर एक मतलब माइनस एक, और इंटू पांच की पावर तीन, तो पांच की पावर तीन मतलब हो गया एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस को माइनस एक से गुणा करोगे माइनस का एक सौ पच्चीस। इसी तरह से ए थ्री माइनस एक की पावर तीन माइनस एक, ठीक, और पांच की पावर तीन प्लस एक। हम कुछ नहीं कर रहे, सिर्फ हम n के मान को चेंज करते जा रहे हैं। n का मान एक रख रहे हैं, n का मान दो रख रहे हैं, n का मान तीन रख रहे हैं, मतलब n का मान अलग अलग रखते जाओगे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चले आगे, चलो तो यहां पर देखना ध्यान से, यहां से मिलता है आपको पांच की पावर, सॉरी माइनस एक की पावर दो और पांच की पावर चार। माइनस एक की पावर दो का मतलब एक और पांच की पावर चार, पांच की पावर चार मतलब छह सौ पच्चीस, खत्म। ए फोर, इसको देखो, माइनस एक की पावर एन माइनस वन मतलब चार माइनस एक और पांच की पावर चार प्लस एक, तो यहां पर हो जाएगा माइनस एक की पावर तीन और इंटू पांच की पावर पांच, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास में इकतीस सौ पच्चीस, और इसको माइनस एक से गुणा करोगे तो माइनस का आएगा, यही आ रहा है, ए फोर का मान यही आ रहा है, चेक कर लो भाई जल्दी से, क्या ए फोर का मान यही आ रहा है आपके पास, हाँ या ना, इतना बताओ भाई जल्दी से, हाँ या ना, बोलो बोलो जल्दी से बोलो। माइनस का आएगा बेटा स्वीटी, माइनस का आएगा, इस बात को ध्यान रखना है ना। नेक्स्ट ए फाइव, तो माइनस का एक की पावर फाइव माइनस वन और फाइव की पावर फाइव प्लस वन, यहां से मिलता है माइनस एक की पावर चार और पांच की पावर छह, तो माइनस एक की पावर चार का मतलब एक और पांच की पावर छह। अब पांच की पावर छह जो होती है उसको लिख दो पंद्रह सौ और कुछ होगी, पंद्रह हजार कुछ मिलेगा आपको। चले आगे, बोलो पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस पक्का, ये लो भैया पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस खत्म। स्वाद आया? ईमानदारी से बताना, क्या सभी को मजा आया, हाँ या ना? चले आगे, एकदम आसान है, लल्लू लल्लू से है ना, बिल्कुल कुछ नहीं करना। अगला क्वेश्चन, अनुक्रम के प्रथम पांच पद लिखिए, एनवा पद दिया है, A N equal N into N square, इसको इस तरह से लिखो, N square plus five by four और इंटू में क्या है एन, ठीक है, ये ए एन दिया है आपको, ये क्वेश्चन में दिया है। अब आपको पांच पद लिखने हैं, तो ए वन, फिर आपका ए टू, फिर आपका ए थ्री, फिर आपका ए फोर और फिर आपका ए फाइव। एन का मान एक, दो, तीन, चार और पांच रखेंगे।
कर सकते हैं? बोलो भाई, हाँ या ना? बहुत बढ़िया शिवम, एकदम सही जवाब। तुमको अगर आता है ना ईमानदारी से तो तुम मुझे बताते जाना कि हाँ सर हमको ये चीज आती है, तो हम वहां पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, आगे की चीज पढ़ेंगे। तो ये हो जाएगा एक इंटू एक का स्क्वायर प्लस पांच बटे चार, ठीक। फिर इसको सॉल्व करोगे तो दो इंटू दो का स्क्वायर प्लस पांच बटे चार, है ना। इनको सॉल्व करके लिख लेना। इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा तीन इंटू तीन का स्क्वायर प्लस पांच बटे चार। इसको सॉल्व करोगे तो चार इंटू चार का स्क्वायर प्लस पांच बटे चार। इसको सॉल्व करोगे तो पांच इंटू पांच की पावर दो प्लस पांच बटे चार। ओके, कर लोगे? यहां से कितना मिलेगा? छह बटे चार। छह बटे चार का मतलब क्या हो गया? तीन बटे दो मिलेगा। यहां से कितना मिलेगा? चार और पांच, नौ और चार कितने, चार और पांच कितना हो गया? नौ, ठीक है, नौ बटे चार, और ये यहां से कट जाएगा दो बार, ठीक है, तो नौ बटे दो मिल रहा है। यहां से कितना मिलेगा? नौ बटे दो। इधर देखोगे तो तीन का स्क्वायर कितना? नौ, नौ और पांच कितने हो गए? नौ पांच हो गए चौदह, चौदह बटे चार, तो तीन इंटू चौदह बटे चार, ठीक है, हो जाएगा ना? परेशानी तो नहीं आएगी? बोलो भाई, परेशानी तो नहीं आएगी ना? कर तो लोगे? चलो भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है, गुड इवनिंग सभी को। आगे चलते हैं, आगे चले। चलो, ये तो छोटी सी बात हुई अनुक्रम की, है ना, श्रेणी की, और साथ में हमने एपी के बारे में बात की। अब बात कर रहा हूं जीपी, मोस्ट इंपोर्टेंट, है ना, मोस्ट इंपोर्टेंट क्या है आपके पास में? जीपी, गुणोत्तर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी, ठीक है, इसको कहते हैं हम इंग्लिश में ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ठीक है, जीपी क्या कहते हैं इसको हम? जीपी, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। आप लोगों को पता है ना, श्रेणियों को तीन प्रकार से लिखते हैं हम। पहला एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसको हम कहते हैं समांतर श्रेणी, दूसरा जीपी जिसको कहते हैं हम ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ठीक है, और तीसरा एचपी हार्मोनिक, हरात्मक श्रेणी। क्लियर? तीन श्रेणियां ध्यान रखना। ओके, चले आगे, बोलो बोलो जल्दी बोलो, चले आगे हम, हाँ या ना। चलो, जैसे अभी आपने देखा दो प्लस पांच प्लस आठ प्लस चौदह प्लस, इस तरह से जा रहे थे। ये क्या थी बेटा आपकी? ये आपके पास थी समांतर श्रेणी। ये क्या थी बेटा आपके पास में? समांतर श्रेणी, ठीक है। ये क्या थी आपके पास में? समांतर श्रेणी, ठीक है। सभी को पता है ना, समांतर श्रेणी मतलब जिसमें सार्व अनुपात क्या हो, समान हो। चलो अब देखते हैं, आगे आता है आपके पास में पांच प्लस दस प्लस बीस प्लस चालीस प्लस अस्सी प्लस इस तरह से चल रहा है, है ना। तो ये क्या होगी आपके पास में? गुणोत्तर श्रेणी। ये क्या होगी आपके पास में? गुणोत्तर श्रेणी। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर कैसे पता है आपको कि ये समांतर श्रेणी और ये गुणोत्तर श्रेणी? तो देखो यहां पर थोड़ा सा इसको समझने का ट्राई करना है ना, थोड़ा सा समझने का ट्राई करना, सब कुछ आएगा। ये क्या है? पांच, तो पांच है ना। ये क्या आपके पास में? दस। ये क्या आपके पास में? बीस। क्लियर? तो अगर आप यहां पर देखोगे तो ये है आपके पास में ए वन, ये है आपके पास में ए टू, ये है आपके पास में ए थ्री, ये है आपके पास में ए फोर। मतलब आपने देखा कि ए टू माइनस ए वन और यहां लिखता हूं ए टू माइनस ए वन और ए थ्री माइनस ए टू, ठीक है, इनका जो सार्व अनुपात आया वो क्या आया? बराबर आया। मानते हो? मानते हो? सॉरी, सार्व अनुपात नहीं, सार्व अंतर, अनुपात इसमें आता है, इसमें अंतर आता है, ठीक है। इनका जो सार्व अंतर आया वो क्या आया? बराबर आया। कैसे? देखो इधर देखोगे, इसको लेके सॉल्व कर रहा हूं, पांच माइनस दो कितना आया? तीन, आठ माइनस पांच कितना आया? तीन। तो सार्व जो अंतर आ रहा है वो क्या आ रहा है? समान आ रहा है, ठीक है। अब मैं इसकी बात करता हूं, इसका प्रथम पद क्या है? पांच, द्वितीय पद क्या है इसका? दस। तो A two upon A one करो, कितना आ रहा है आपके पास में? दस बटे पांच मतलब कि दो, ठीक। फिर ए थ्री भी ले लो, चलो ए थ्री कितना है? बीस, तो A three upon A two करो तो ये हो जाएगा बीस बटे दस, कितना आ रहा है? दो। मतलब यहां पर जो चलेगा, यहां चलेगा सार्व अंतर, क्या चलेगा? सार्व अंतर की बात की जाएगी, और इसमें बात की जाएगी सार्व अनुपात की। किसकी बात की जाएगी? सार्व अनुपात की। सार्व अनुपात को हम डिनोट करते हैं स्मॉल are से, सार्व अंतर को हम डिनोट करते हैं स्मॉल डी से। ओके रिपोर्ट, बोलो जल्दी से, क्या इतनी बात समझ में आ गई? इतनी बात समझ में आ गई? बोलो बोलो जल्दी से, इतनी बात समझ में आ गई ताकि हम चले आगे। चलो अब आप लोगों से मैं कुछ पूछता हूं, वो भी बताना है आपको। एक ऐसा अनुक्रम जिसमें प्रत्येक पद तथा उसके ठीक पहले पद का अनुपात सदैव समान होता है, इस प्रकार की श्रेणी को हम गुणोत्तर श्रेणी कहते हैं। क्या कहा? ऐसा अनुक्रम है ना जिसमें, एक ऐसा अनुक्रम जिसमें प्रत्येक पद तथा उससे ठीक पहले वाले पद, है ना, प्रत्येक पद और उससे ठीक पहले वाले पद का अनुपात क्या है? समान है, उसे हम कहते हैं गुणोत्तर श्रेणी। ठीक है, ओके रिपोर्ट। अब आप लोगों से एक क्वेश्चन कर रहा हूं, उसका आंसर देना है। क्या तैयार हो आंसर देने के लिए?
क्या आंसर देने के लिए तैयार हो? चलो आपको देता हूं एक बटे तीन प्लस एक बटे छह प्लस एक बटे बारह, एक बटे चौबीस, इस तरह से आप लोगों के पास में है। एक बटे बारह, एक बटे चौबीस, एक बटे अड़तालीस और इस तरह से। मुझे इसका सार्व अनुपात निकालकर बताओ, मुझे इसका सार्व अनुपात निकालकर बताओ क्या होगा। बोलो भाई। बेटा ठीक से दिख नहीं रहा है तो फिर तो तेरी आंखों में प्रॉब्लम हो सकती है, इसके अलावा तो कुछ नहीं हो सकता है। बोलो भाई बोलो, जल्दी से बोलो। और यहां पर पहले बात मैं बता देता हूं, क्लास में आशिकी करने मत आया करो, है ना। जिस दिन लात पड़ेगी ना अपने आप समझ जाओगे, ठीक है। तुमसे बड़े बड़े आशिक निकल चुके हैं आते जाते हुए, है ना। एक टाइम के बाद अपने आप समझ में आ जाता है कि पढ़ लो लिख लो बेटा, अभी मौका है, है ना, वरना फिर बाद में तो पछताना है ही सही। तो देखो इसका सार्वानुपात कितना आ रहा है, एक बटे दो। चलो चेक कर लेते हैं। ए वन कितना है, एक बटे तीन। ए टू कितना है, एक बटे छह। हमने कहा, क्या कहा, A two upon A one, तो एक बटे छह बट और एक बटे तीन, इसको लिखेंगे एक बटे छह गुणा तीन बटे एक, तो एक बटे दो मिलेगा। बहुत सही, बहुत बढ़िया भाई। हाँ पूरा चैप्टर ही तो करवाने आया हूं। चलो एक और दूं एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल और हो जाए, एक एग्जाम्पल और हो जाए। अगर आपके पास में इस तरह से रूट तीन प्लस तीन रूट तीन प्लस नौ प्लस फिर रूट तीन रूट तीन आ जाए, या नौ रूट तीन आ जाए, चलो नौ रूट तीन, और ये दे दिया जाए। अब निकालो भैया सार्व अनुपात निकाल कर बताओ, सार्व अनुपात निकाल कर बताओ, सार्व अनुपात निकाल कर बताओ, बोलो फटाफट से, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है? तीन आएगा, एक बार चेक कर लेना, फिर कहना मत वरना। तीन पक्का? ले गलती हो गई, गलती हो गई, सभी से गलती हो गई, क्या यार कैसे इंसान हो रहे हैं। इधर आओ, देखो क्या गलती करी इसको समझना। ए वन कितना है, रूट तीन, ए टू कितना है, तीन रूट तीन। हम क्या कर रहे हैं सार्वानुपात निकालने के लिए A two upon A one, यही कर रहे हैं, ईमानदारी से बोलना, ठीक है। तो ए टू का मतलब कितना हुआ, तीन रूट तीन, ए वन का मतलब कितना हुआ, रूट तीन। बताओ भाई, लेकिन ये जीपी बनेगी क्या फिर, है?
इसमें थोड़ा सा चेंज कर लो यार, इसमें थोड़ा सा चेंज कर लो, है ना। यहां तीन लिखो और यहां तीन रूट तीन लिखो। अब चेक करो, अब चेक करके बताओ, अब चेक करके बताओ क्या आ रहा है। अब ज्यादा सही है क्योंकि बीच में हमने एक पद को मिस कर दिया था। पक्का तीन है, ठीक है। अब करके बताओ, आप कहां थे इतने समय के बाद? मैं यही था, तुमको नजर नहीं आ रहा था बस, है ना। बोलो बोलो जल्दी से, अब क्या आएगा? ईमानदारी से बताना भाई, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। आज नहीं किया तो रूट तीन, चलो देख लेते हैं। A two upon A one करो, ए टू कितना है तीन और ए वन कितना है रूट तीन। इस तीन को क्या लिख सकते हो आप? रूट तीन गुणा रूट तीन लिख सकते हो, लिख सकते हो ना। तीन कब मिलेगा? रूट तीन का स्क्वायर करने पर, तो इसको हमने रूट तीन गुणा रूट तीन लिख दिया बटे रूट तीन, तो रूट तीन से रूट तीन खत्म, तो फाइनली कितना मिला हमें सार्वानुपात? रूट तीन मिलता है। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, तुम तो यार जबरदस्त बने हुए यार। चलो जीपी का एनवा पद, जीपी का एनवा पद होगा शायद उस पर लिखा हुआ, हाँ जीपी का एनवा पद। देखो अगर आपके पास में एक जीपी है, समझना ध्यान से, एक छोटी छोटी सी चीज मैं बता रहा हूं, वो अगर आपने समझ ली तो सारा काम हो गया। दो प्लस छह प्लस अट्ठारह प्लस चौवन प्लस इस तरह से ये आगे बढ़ रहा है, ठीक है। ये हो गया इसका प्रथम पद, ये हो गया इसका द्वितीय पद, ये हो गया इसका तृतीय पद, ये हो गया इसका चौथा पद, ठीक है। तो प्रथम पद क्या है? ए, तो प्रथम पद को हम ए लिखते हैं। अगर आप इसको देखोगे ए टू को, तो ये क्या हो रहा है? ए इंटू आर, ठीक है। क्यों? क्योंकि आर निकालो यहां से, यहां से अगर आप सार्व अनुपात निकालोगे, यहां से अगर आप सार्व अनुपात निकालोगे तो क्या करोगे? A two upon A one करोगे, और ए टू कितना है? छह, ए वन कितना है? दो, तो इतना मिलता है तीन। तो आप यहां पर देखोगे कि ये क्या है आपके पास में, आर कितना है? तीन, तो इसको क्या लिखोगे आप? ए आर, ठीक। फिर देखो इसको क्या लिखोगे आप? ए आर स्क्वायर, क्यों? क्योंकि देखो आर का स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर कितना? नौ, और ए का मान कितना है? दो, तो तीन इंटू नौ कितना होगा? अट्ठारह। तो ये लो भाई, ये क्या हो गया आपके पास में? ए आर की पावर थ्री। तो इस तरह से एपी जीपी का एनवा पद, जीपी का एनवा पद, जीपी का जो एनवा पद होगा वो होता है हमारे पास में ए। ध्यान से और अच्छे से देखना क्योंकि यहां पर अगर गलती कर दी सारा काम बिगड़ जाएगा आपका, ठीक। A N equal A into R की पावर एन माइनस वन, ठीक है। ए एन से मतलब क्या है? ए एन से मतलब है एनवा पद, क्या है? एनवा पद। ए से मतलब है प्रथम पद, आर से मतलब है सार्व अनुपात, ठीक है, और एन से मतलब है पदों की संख्या।
खत्म कहानी। ओके ओके रिपोर्ट है, किसी को कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं? बोलो जल्दी से यार, इतना सभी को क्लियर है? हम्म चले चलो अब हम देखते हैं एनवा पद हो गया, एन पदों का योग। एन पदों के योग को किससे डिनोट करते हैं हम? एस एन से। फॉर्मूला क्या होता है? ए इंटू आर की power n minus one upon r minus one. एक फॉर्मूला तो ये होता है, ठीक, और एक फॉर्मूला होता है S n equal a into one minus R की power n upon one minus r. ये इसके एन पदों के योगफल का फॉर्मूला होता है। मुझे एक छोटी सी बात बताओ, दोनों फॉर्मूले में तुम्हें कैसे पता चलेगा कि कब कौन सा लगेगा? क्या कुछ आइडिया है? बोलो बोलो जल्दी बोलो यार। इन दोनों फॉर्मूलाज में तुम्हें कब पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि कब कौन सा फॉर्मूला लग रहा है? है किसी को कोई आइडिया? ईमानदारी से बताना यार, है ना, चीटिंग नहीं करना, चीटिंग करोगे तो दिक्कत हो जाएगी। चीटिंग करोगे, आर का मान जब एक से ज्यादा होगा तब फर्स्ट वाला, बहुत बढ़िया, और आर का मान जब एक से कम होगा तो सेकंड वाला, बहुत बढ़िया, वाह भाई वाह, मजा आ गया, वाह भाई वाह, अभी अभय बहुत तगड़ी बात है यार ये तो। चला जाए आगे, पता चल गया या अभी भी कोई दिक्कत, किसी के मन में कोई क्वेश्चन नहीं? बोलो जल्दी से। चलो अब देखो, चले आगे, आ जाओ। अब हम बात करते हैं यहां पर समांतर माध्य। एक तो हम बात करते हैं समांतर माध्य, समांतर माध्य, ठीक है। समांतर माध्य को इंग्लिश में हम अर्थमेटिक मीन कहते हैं, इसीलिए हम इसको ए एम से दर्शाते हैं। गुणोत्तर माध्य, गुणोत्तर माध्य को इंग्लिश में हम ज्योमेट्रिक मीन कहते हैं, इसीलिए हम इसको जीएम से दर्शाते हैं। समांतर माध्य जो होता है, दो संख्या आपके पास में ए और बी, अगर आपको उनका समांतर माध्य निकालना है तो ए एम बराबर होगा ए प्लस बी बटे दो, ये होगा इसका समांतर माध्य, ठीक। अगर दो संख्याएं आपके पास में ए और बी और इनका अगर आपको गुणोत्तर माध्य निकालना है तो इनका गुणोत्तर माध्य होता है रूट ए बी। लो भाई, अब ये तो सबको पता होगा यार, है ना, इसके लिए तो कोई रोना मत।
चले, चला जाए आगे। चलो अब मुझे एक बात बताओ, अगर आप लोगों से कह दिया जाए समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य के बीच संबंध बताओ, क्या कह दिया जाए? समांतर माध्य और गुणोत्तर माध्य के बीच संबंध, क्या पता है आप लोगों को ईमानदारी से, हाँ या ना? हाँ या ना? यहीं लिख देता हूं, समांतर माध्य पीछे लिख देता हूं यार, छोड़ो। समांतर माध्य, समांतर माध्य तथा गुणोत्तर माध्य के बीच संबंध, के बीच संबंध। तुम तुम्हारे संबंधों को साइड में रखना बेटा, है ना। तुम तुम्हारे संबंधों को अगर साइड में रख के चलोगे तो सारा काम आसान हो जाएगा तुम्हारे लिए, ठीक है। जीएम वाला, जीएम वाले में कुछ भी नहीं करना है बेटा। अगर दो संख्याएं तुमको दी गई हैं और तुमसे बोला जाए उनका समांतर माध्य निकाल लो, गुणोत्तर, सॉरी गुणोत्तर माध्य निकालो, तो गुणोत्तर माध्य के लिए क्या करना है तुमको, पहला, पहला नंबर देखो, जैसे कि एक मान लो तुमको दे दिया चार, है ना, और बी दे दिया तुमको मान लो नौ, क्लियर। तो तुमको बोला इसका कि गुणोत्तर माध्य निकालो, तो तुम क्या करोगे, चार गुणा नौ, फाइनली कितना होगा ये, रूट छत्तीस, रूट छत्तीस का मतलब छह। इधर पहली ए का मान दे दिया मान लो दो और बी का मान दे दिया तुम्हारे पास में चार, तुमको क्या बोला कि इसका जो है समांतर माध्य निकालो, तो क्या करोगे, ए प्लस बी बटे दो, मतलब दो प्लस चार बटे दो, कितना हो जाएगा ये तीन, बस इतनी सी बात है। चलो तो इनके संबंध की बात करते हैं हम, है ना। अभी मैंने आपको बताया कि समांतर माध्य जो होता है वो होता है आपके पास में ए प्लस बी बटे दो, फिर गुणोत्तर माध्य जो होता है वो होता है आपके पास में रूट ए बी। इतनी बात है सभी को क्लियर, किसी के मन में कोई डाउट कोई परेशानी नहीं। चलो अब संबंध बताने के लिए हम क्या करते हैं, ए माइनस जी करते हैं, मतलब ए माइनस जी एम, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी बटे दो माइनस रूट ए बी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई, हाँ या ना? आ गई, बहुत बढ़िया। इसका एलसीएम ले लो, दो आएगा तो ए प्लस बी माइनस दो रूट ए बी, ठीक है। इसका एलसीएम ले तो कितना आया, ये आया मेरे पास में, क्लियर। इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको लिख सकता हूं root A minus root B का होल स्क्वायर और बटे दो, क्लियर। इसका मान एक बात ध्यान रखना, ग्रेटर देन इक्वल होना चाहिए जीरो के, ठीक है। क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन इक्वल होना चाहिए जीरो के। तो इनके बीच में जो संबंध होता है वो होता है समांतर माध्य बड़ा और बराबर होगा, है ना, किससे, गुणोत्तर माध्य से, ठीक। ये इनके बीच का संबंध है।
क्लियर? ये इनके बीच का संबंध है। इतना सभी को क्लियर है? किसी के मन में कोई क्वेश्चन तो नहीं, किसी के मन में कोई डाउट तो नहीं? फटाफट से बता दो मुझे। एक महीने का बैकलॉग हो गया है, क्या करूं बता दीजिए। अभी बताएंगे, थोड़ी देर रुको आप, सब बताएंगे आपको। इतना क्लियर सभी को? चलो भाई अब चलते हैं हम हमारे क्वेश्चंस की तरफ, इनके एग्जाम्पल से देख लेते हैं कुछ, है ना। एक उदाहरण दिया है, जैसे समझना उदाहरण को, और वन बाय वन हम सॉल्व करते हुए चलेंगे। यदि दो धनात्मक संख्या ए तथा बी के बीच समांतर माध्य तथा गुणोत्तर माध्य क्रमशः दिया गया है, समांतर माध्य कितना दिया है 10 और गुणोत्तर माध्य कितना दिया है 8, तो आपको ए और बी ये बताना है। मतलब दो संख्याएं आपके पास में ए बी, ठीक है। आपको क्वेश्चन में बोला है कि उनका समांतर माध्य जो है वो है 10, गुणोत्तर माध्य जो है वो है 8। क्या करोगे भैया बोलो, कौन बताएगा, कौन बताएगा ए और बी का मान, कौन बताएगा ए और बी का मान बोलो भाई। यहां से देखोगे तो समांतर माध्य, समांतर माध्य क्या होता है ए प्लस बी बटे दो, है ना। गुणोत्तर माध्य क्या होता है रूट ए बी, ठीक। तो ये कितना है 10, तो ये हो जाएगा ए प्लस बी बटे दो, यहां से हो जाएगा ये 20 बराबर ए प्लस बी, ठीक है। इसको दे देता हूं मैं समीकरण एक नाम, क्या दे देता हूं समीकरण एक नाम। ये कितना दिया है 8, ये हो जाएगा रूट ए बी, ठीक है। अब निकाल सकते हो या नहीं निकाल सकते हो बोलो भाई जल्दी से। अब निकाल सकते हो, अब निकाल सकते हो क्या? अब तो सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, हाँ या ना? फटाफट से फास्ट बताओ यार, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए। बोलो बोलो जल्दी से बोलो, अब कर लोगे? चलो मैं आगे। क्या करोगे, क्या करोगे, क्या करोगे ये बता दो मुझे, बस इतना सा हिंट दे दो कि क्या करोगे तुम, देन हम चलते हैं आगे, ताकि मुझे पता चल जाए कि हाँ भैया तुमको आ चुका है। क्या करोगे इसको सॉल्व करने के लिए बोलो फटाफट से जल्दी बताओ क्या करोगे इसको सॉल्व करने के लिए। यार स्लो रिप्लाई मत क्या करो, रिप्लाई फास्ट क्या करो, क्योंकि हमें बहुत सारी चीजें पढ़नी है, कोई एक चीज नहीं पढ़नी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम एक ही चीज पढ़ने के लिए यहां रुके हुए हैं।
चलो भाई, बी का मान निकाल देंगे और इधर पुट कर देंगे और सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट, अब देखो क्वेश्चन से देखते हैं, है ना, कुछ क्वेश्चंस आपके साथ दिया गया है। आप एक काम और कर सकते हो, यहाँ पर इस रूट को हटाने के लिए दोनों साइड स्क्वायर भी कर सकते हो। इस रूट को हटाने के लिए दोनों साइड स्क्वायर करोगे तो इधर हो जाएगा चौसठ बराबर ए बी हो जाएगा, ठीक है। अब किसी का एक का मान निकाल के यहाँ रख लेना बस, ओके। चलो क्वेश्चन दिया है, क्या दिया है आपको? दिया है कि आपके पास में एक जीपी है पांच बटे दो, पांच बटे चार, पांच बटे आठ, इस तरह से। इसका आपको एक तो बीसवां पद, ठीक है, और एनवा पद, ये दोनों आपको निकालने हैं। क्या करना है? एक तो बीसवां पद निकालना है और एक एनवा पद निकालना है। तो सबसे पहले प्रथम पद कितना है इसमें? पांच बटे दो, ठीक है, और सार्व अनुपात कितना आएगा? A two upon A one कर दो, तो ए टू कितना है? पांच बटे चार, ए वन कितना है? पांच बटे दो। तो इसको सॉल्व करोगे तो पांच बटे चार गुणा दो बटे पांच, ये कैंसिल हो जाएगा दो बार और ये कैंसिल हो जाएगा तो एक बटे दो मिलेगा। तो आर का मान कितना मिलेगा? एक बटे दो। आर का मान कितना मिलेगा? एक बटे दो। क्लियर? आर का मान कितना मिल रहा है? एक बटे दो। सभी को एक बटे दो मिल रहा है, बोलो भाई। चलो अब हमें क्या करना है? बीसवां पद निकालना है। तो बीसवां पद क्या करना है? देखो जैसे हमने कहा है कि समांतर श्रेणी में जितना पद पूछा जाए उससे एक डी कम कर दो, तो इसमें गुणोत्तर श्रेणी में क्या करेंगे, जितना आपके पास में पद बोला गया है उसमें आर का एक मान कम कर दो। तो बीसवां पद बोला गया है तो ए आर की पावर कितनी हो जाएगी? उन्नीस। अट्ठाईसवां पद कहता तो हम कहते कि ए आर की पावर सत्ताईस, छत्तीसवां पद कहता तो हम कहते ए आर की पावर पैंतीस। क्लियर? तो फाइनली यहां से देखते हैं हम ए का मान कितना है हमारे पास में, ए का मान कितना है पांच बटे दो, आर का मान कितना है एक बटे दो और इसकी पावर कितनी उन्नीस। तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास में, देखो इसको क्या लिखोगे, इसको लिख सकते हो पांच गुणा एक बटे दो और गुणा एक बटे दो की पावर उन्नीस। तो ये हो जाएगा इसकी पावर एक और इसकी पावर उन्नीस, आधार समान होने पर गुणा का चिन्ह तो घातें जुड़ती है, हाँ ना, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक की पावर एक बटे दो की पावर बीस, ठीक। चलो अब एक की पावर बीस का मतलब एक, दो की पावर बीस ये लो, तो इसको लिखोगे पांच बटे दो की पावर बीस। और एनवा पद निकालना है, इसका फॉर्मूला होता है N equal A into R की पावर एन माइनस वन, ठीक। तो अब आपको क्या करना है, ए का मान रख दो पांच बटे दो, आर का मान रख दो एक बटे दो, इसकी पावर एन माइनस वन, ठीक। तो यहां से इसको लिखोगे पांच गुणा एक बटे दो और गुणा एक बटे दो की पावर एन माइनस वन। अभी मैंने बताया आधार समान होने पर गुणा का चिन्ह घाते क्या होगी, जुड़ेगी। तो ये हो जाएगा पांच गुणा एक बटे दो की पावर एन माइनस वन और प्लस वन। तो फाइनली आपको मिलता है पांच गुणा एक बटे दो की पावर एन। ओके क्लियर। अब एक की पावर एन मतलब एक, एक को पांच से गुणा करोगे पांच, तो फाइनली आपको आंसर मिलेगा पांच बटे दो की पावर एन। यही आपका आंसर होगा, यही आपका आंसर होगा। ओके चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक गुणोत्तर श्रेणी का बारहवां पद, बारहवां पद ज्ञात करना है, मतलब ए बारह आपको ज्ञात करना है। आठवां पद दिया गया है, आठवां पद क्या दिया गया है एक सौ बानवे, और एक सौ बानवे आठवां पद है, सार्वानुपात आर का मान दिया गया है दो। मुझे एक बात बताओ, अगर आपको अंतवा पद पता है, अंतिम पद पता है, अंतिम पद का फॉर्मूला ए इंटू आर की पावर एन माइनस वन, ठीक। बारहवें पद को क्या लिखोगे, ए आर की पावर ग्यारह। अब आपको साफ बोला गया है क्या कि आपके पास में बारहवां पद बताओ, आठवां पद दे दिया गया है। आठवें पद का मतलब क्या हुआ, आठवें पद का मतलब हुआ ए आर की पावर सेवन। क्या हुआ, ए आर की पावर सेवन। तो इसको लिखोगे ए आर की पावर सेवन बराबर एक सौ बानवे लिखोगे। चलो ए आर की पावर कितनी है, आर का मान दो, इसकी पावर सात बराबर एक सौ बानवे। क्या कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी? बोलो फटाफट से, किसी को कोई परेशानी नहीं। चलो ए इंटू दो की पावर सात, इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो दो की पावर छह इंटू तीन के रूप में। तो ये हो जाएगा ए बराबर दो की पावर छह इंटू तीन बटे दो की पावर सात। ये दो की पावर सात बटे में आ गया है ना। इधर छह पावर से छह पावर कट गई, एक पावर बची है यहां पर, कितनी बची, एक पावर बच गई यहां पर। तो यह हो जाएगा आपके पास में तीन बटे दो। अब ए का मान कितना आया, तीन बटे दो। क्या करना है आपको, निकालना है बारहवां पद। बारहवां पद ये रहा, रखो इसमें ए का मान कितना, तीन बटे दो, आर का मान कितना, दो, और इसकी पावर ग्यारह। ठीक, अब देखो ये गुणा में है तो एक पावर से एक पावर कट जाएगी, तो फाइनली तीन इंटू दो की पावर दस। ठीक है, सभी को क्लियर, किसी को कोई परेशानी नहीं, किसी को कोई डाउट नहीं, ईमानदारी से बताओ। चले आगे, चले हम आगे। चलो अगला एक प्यारा सा क्वेश्चन करते हैं। किसी गुणोत्तर श्रेणी का पांचवा पद, आठवां पद और ग्यारहवां पद पी, क्यू और एस है। पांचवा पद क्या है, पी, आठवां पद क्या है, क्यू, और ग्यारहवां पद क्या है? एस। एक गुणोत्तर श्रेणी है, समझना मेरी बात। उसमें आपको पांचवा पद, आठवां पद और ग्यारहवां पद दिया गया है और आपको बोला गया है कि आपको इसको सिद्ध करना है, इसको सिद्ध करना है, है ना। तो मुझे एक छोटी सी बात बताओ, पांचवें पद को क्या लिखूंगा? ए आर की पावर चार, ये हो गया पी। आठवें पद को क्या लिखूंगा? ए आर की पावर सात, ये हो गया क्यू। ग्यारहवें पद को क्या लिखूंगा? ए आर की पावर दस और ये हो गया एस। इसको समीकरण एक नाम दे देता हूं, इसको दो नाम दे देता हूं, इसको तीन नाम दे देता हूं, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चलो समीकरण दो बटे एक कर ले, हाँ कर ले, कर ले, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चलो तो दो बटे एक करता हूं मैं, तो ये हो जाएगा ए आर की पावर सात बटे ए आर की पावर चार बराबर क्यू बटे पी। ठीक, ए से ए खत्म, आर की पावर कितनी बचेगी? तीन, आर की पावर तीन मिली यहां पर और ये मिला क्यू बटे पी। ठीक, इसको समीकरण चार दे देता हूं। फिर देखो समीकरण तीन बटे दो कर लेता हूं, समीकरण तीन बटे दो करता हूं तो ये ए आर की पावर दस बटे ए आर की पावर सात बराबर एस बटे क्यू। ए से ए गया, पावर सात से पावर सात गई तो पावर कितनी बची? आर की पावर तीन बची, ये एस बटे क्यू। इसको समीकरण पांच नाम दे देता हूं, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। तो समीकरण चार व पांच से, समीकरण चार और पांच से क्या नजर आ रहा है? इधर आर क्यूब बराबर है आपके पास में क्यू बटे पी, आर क्यूब बराबर एस बटे क्यू, तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे ना, क्यू बटे पी बराबर एस बटे क्यू, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो फाइनली ये मिलता है क्यू स्क्वायर बराबर एस पी। ये लो पी एस लिखो या एस पी लिखो, एक ही बात है। ठीक, खत्म। बोलो भाई, सेट है मामला पूरा? किसी को कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं आई? हाँ या ना? किसी को कोई परेशानी तो नहीं आई यहां पर? सब कुछ समझ में आ गया? सेट है पूरा? चलो भाई, नहीं डायरेक्ट नहीं बेटा, डायरेक्ट करेगा तो वो आधा नंबर भी नहीं देगा, फिर ध्यान रख लेना, है ना। अगला क्वेश्चन, x के किस मान के लिए आपको यहां पर दी गई है जीपी माइनस के दो बटे सात एक्स और माइनस के सात बटे दो। मुझे एक बात बताओ, यहां पर बात की गई है जीपी की, तो A two upon A one किसके बराबर होगा? A three upon A two के बराबर होगा या नहीं होगा? बोलो भाई। अगर जीपी की बात की जा रही है तो दूसरे पद और पहले पद का सार्व अनुपात तीसरे पद और दूसरे पद के अनुपात के बराबर होगा या नहीं होगा? होगा या नहीं होगा, इतना सा बोलो, होगा। चलो ए वन का मान कितना? माइनस दो बटे सात। ए टू का मान एक्स, ए थ्री का मान माइनस सात बटे दो। क्या करो, क्या करो, A one A two upon A one कर दो, तो एक्स बटे ये हो जाएगा माइनस के दो बटे सात बराबर, फिर A three upon A two minus के सात बटे दो बटे ए टू हो जाएगा एक्स। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। आ जाओ इधर क्रॉस मल्टीप्लाई, एक्स को एक्स से गुणा किया, ये हो जाएगा आपके पास में माइनस के सात बटे दो गुणा, ये हो जाएगा आपके पास में माइनस के दो बटे सात। हाँ या ना? तो एक्स स्क्वायर बराबर प्लस के चौदह बटे चौदह, तो एक्स स्क्वायर बराबर मिलेगा एक, तो एक्स बराबर मिलेगा प्लस माइनस एक, एक्स का मान प्लस एक माइनस एक, खत्म। ओके रिपोर्ट समझ में आ गया? किसी को कोई डाउट परेशानी तो नहीं? किसी के मन में कोई क्वेश्चन तो नहीं? हाँ, x बराबर प्लस माइनस एक होगा, बहुत बढ़िया। आ जाओ अगला क्वेश्चन, रूट सात, रूट इक्कीस और तीन रूट सात, इसका योगफल, इसका योगफल बताना है एन पदों तक। कितने पदों तक? एन पदों तक योगफल। प्रथम पद क्या है? रूट सात। आर निकालो, आर कैसे निकालोगे? A two upon A one करके। ए टू कितना है? रूट इक्कीस, ए वन कितना है? रूट सात। कितना मिलेगा भैया? कितना मिलेगा? रूट तीन। अब मुझे बताओ यहां पर आर का मान एक से बड़ा है या एक के बराबर है? एक से छोटा है, सॉरी। Are का मान एक से बड़ा है या एक से छोटा है? तो रूट तीन का मान होता है one point seven three two, मतलब आर का मान एक से बड़ा है। एक से बड़ा है तो फॉर्मूला क्या लगेगा? फॉर्मूला लगेगा S N equal A into R की power N minus one upon R minus one, यही फॉर्मूला लगेगा, इसके अलावा कुछ नहीं। तो एस एन बराबर ए का मान कितना है? रूट सात, आर की पावर एन बोले तो रूट थ्री की पावर एन, ठीक, माइनस वन और बटे आर माइनस वन, आर कितना है आपके पास में? Root three, root three minus one. इसको सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। अब आप कहोगे कि सर कैसे सॉल्व करेंगे, हमको तो नहीं आता है, है ना? तो घबराओ मत, टेंशन मत लो, तुमको मैं हिंट दे देता हूं। ये हो जाएगा रूट सात रूट तीन की पावर एन माइनस एक बटे में क्या है? रूट तीन माइनस एक, ठीक। हर का परिमेयकरण कर दो तो रूट तीन प्लस एक बटे रूट तीन प्लस एक।
खत्म खत्म, टाटा बाय बाय, कुछ नहीं बचा इसमें। ओके चलें आगे, अगला क्वेश्चन देख लें। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक गुणोत्तर श्रेणी के तीन पदों का योगफल इतना है, एक गुणोत्तर श्रेणी के तीन पदों का योगफल इतना है और गुणनफल इतना है, सार्वानुपात और पदों की संख्या ज्ञात करो। वाह भाई वाह, माना जीपी के प्रथम तीन पद, प्रथम तीन पद कितने हैं आपके पास में? A, A R, A R square हैं। ठीक है, पहली बात खत्म। अब प्रश्न के अनुसार क्या बोला है? तीन पदों का योगफल, तीन पदों का योगफल, तीन पदों का योगफल, तीन पदों का योगफल कितना दिया है? उनचालीस बटे दस। तो तीन पद कौन से हैं? A plus A R plus A R square, ये दिया है उनचालीस बटे दस। इसको दे देता हूं समीकरण एक नाम, या फिर इसको थोड़ा सा और जो है सॉल्व कर लेता हूं, ए कॉमन ले लेता हूं, one plus R plus R square बराबर उनचालीस बटे दस। अब दे देता हूं समीकरण एक नाम। ठीक है, नेक्स्ट, तीन पदों का गुणनफल, तीन पदों का गुणनफल, तीन पदों का गुणनफल कितना दिया है? तीन पदों का गुणनफल दिया है एक, तो तीन पद मतलब A into A R into A R square बराबर एक। तो यहां से हम क्या कर सकते हैं बोलो भाई, क्या यहां से भी हम कुछ कॉमन ले सकते हैं या नहीं? भाई A into A into A मतलब A cube, R into R, R into R square, तो ये हो जाएगा आर क्यूब बराबर एक। ये लो भाई, अब यहां से ये समीकरण दो मिल गई, सॉल्व कर लो, कहानी खत्म है। दो में एक का भाग दे दो, आपका काम हो जाएगा। ठीक है, या फिर तुम लोग चाहो तो ए आर का मान कितना आएगा फाइनली, यहां से एक ही आएगा। कितना आएगा? इसका क्यूब रूट करोगे तो एक आएगा, इसको दे दो समीकरण दो। अब समीकरण दो है आपके पास में, समीकरण एक है आपके पास में, दो को एक में भाग दे दो, खत्म कहानी। तो समीकरण एक बटे दो कर दो, एक बटे दो करोगे तो A into one plus R plus R square और बटे ए आर बराबर यहां से क्या हो जाएगा उनचालीस बटे दस, ए से ए गया, अब ये हो जाएगा दस इंटू एक plus R plus R square बराबर उनचालीस आर, क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? चलो इस दस का अंदर गुणा करो तो दस प्लस दस आर प्लस दस आर स्क्वायर बराबर उनचालीस आर. एक काम करो, इस उनचालीस आर को इधर लाओ तो दस आर स्क्वायर प्लस दस आर माइनस उनचालीस आर प्लस दस बराबर जीरो, तो दस आर स्क्वायर माइनस के उनतीस आर प्लस दस बराबर जीरो। अब क्या करना है? गुणनखंड करना है और कुछ नहीं करना है। गुणनखंड करना सभी को आता है, हाँ या ना? सभी को आता है ना? तो ये हो जाएगा दस आर स्क्वायर माइनस के पच्चीस आर माइनस के चार आर, ठीक, प्लस दस बराबर जीरो। यहां से कॉमन ले लो, दो दो का जोड़ा बनाकर क्या कॉमन ले, पांच आर कॉमन ले लेते हैं, तो ये मिलेगा आपको दो आर माइनस पांच, ठीक। यहां से माइनस के दो आर कॉमन ले लेते हैं तो दो आर माइनस पांच बराबर जीरो, तो एक गुणनखंड मिलता है पांच आर माइनस, यहां से माइनस के दो कॉमन लेते हैं बस, पांच आर माइनस दो, एक मिलता है दो आर माइनस पांच बराबर जीरो, तो पांच आर माइनस दो बराबर जीरो, तो आर बराबर मिलेगा दो बटे पांच, ठीक। दो आर माइनस पांच बराबर जीरो, तो आर बराबर मिलेगा पांच बटे दो। ये लो भाई, अब आपको आर के दोनों मान मिल चुके हैं, इन मान को समीकरण एक में रख देना, एक के मान मिल जाएंगे, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। ओके रिपोर्ट, ठीक है। इसको उठाकर समीकरण एक में रख देना, आपको आर के मान जो है यहां पर रखोगे तो ए के मान मिल जाएंगे। क्लियर है? चलिए भाई, तो बेटा आज की इस क्लास में मैंने आप लोगों को यहां पर इस चैप्टर का बिल्कुल छोटा सा, प्यारा सा और एक अच्छा सा रूप दिखाया, जिसमें उम्मीद करता हूं आप लोगों को बड़ा मजा आया होगा। अब अगली कक्षा हमारी कब है? अगली कक्षा हमारी रहने वाली है, आज क्या हो गया हमारे पास में गुरुवार, अगली कक्षा रहेगी शनिवार को, ठीक है, सैटरडे को। कितनी बजे? सात बजे, जिसमें आप लोगों को कौन सा चैप्टर चाहिए ये मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। इसके अलावा अगर सेशन में मजा आया है तो सेशन को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट बॉक्स में जरूर मुझे बताना कि सेशन कैसा लगा, क्योंकि मैं हर क्लास के कमेंट जरूर चेक करता हूं, ठीक है। तो thank you so much again आप लोगों को। आई होप सारी चीजें क्लियर हुई होगी, किसी को किसी तरह की कोई परेशानी नहीं रही होगी, है ना। तो इसी तरह से हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और पढ़ते रहो। तो ये पांच नंबर का फंडा जो था ये मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है, क्लियर। तो फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट क्लास में आगे के टॉपिक्स के साथ। तब तक आप सारे बच्चे स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें, शानदार जबरदस्त जिंदाबाद के साथ में जय हिंद और बाय बाय।